नमस्कार दोस्तों, मैं आ गया हूं आपके लिए power query का पार्ट एट लेके। आज हम क्या सीखने वाले power query में, आपने सुना होगा Pivot और unpivot column हम किसे कहते हैं। तो आज के power query में हम सीखेंगे एक ही वीडियो में Pivot करना और unpivot करना, वो भी power query में। बिल्कुल ध्यान रखना, ये आपके Power BI में भी यूज होता है। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है Pivot Unpivot. चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने टॉपिक में चलते हैं, अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं और ये सीख लेते हैं। तो हम आगे अपने power query के चैप्टर एट में हम बिल्कुल वहीं से शुरू कर रहे हैं जहां पे हमने अपने चैप्टर सेवन को क्लोज किया था। आज हम Pivot Unpivot सीखने वाले हैं। उससे पहले मैं एक power query के लिए, एक सबसे पहले Pivot Unpivot के लिए एक न्यू फाइल अपलोड करूंगा। फाइल अपलोड करना हम सभी को आता है। हमें डेटा में जाना है, हमें गेट डेटा में क्लिक करना है। ड्रॉप डाउन में से आप सीएसवी सिलेक्ट कर लीजिए। वो जो unpivot वाली फाइल है मेरे डेस्कटॉप में, वो एक एक्सेल है। मैं आपको सीएसवी सिलेक्ट करके भी अपलोड करना दिखाऊंगा। तो मैंने यहाँ पे सीएसवी सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे वो unpivot वाली फाइल मेरी आ नहीं रही, तो आपको क्या करना है, ये जो साइड में ऑप्शन है ड्रॉप डाउन का, यहाँ पे ऑल फाइल सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे आप ऑल फाइल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जितनी भी फाइल होगी आपके उस फोल्डर के अंदर, वो सारी की सारी विजिबल हो जाएगी। तो इधर से मेरा एक Pivot Unpivot column वाला फाइल दिख रहा है, मैंने इसे सिलेक्ट किया और इंपोर्ट। जैसे ही हम इंपोर्ट करेंगे, एक विंडो ओपन होके आ जाएगी। ये विंडो हमने ऑलरेडी ब्रीफ में सीखी हुई है। मैंने शीट को सिलेक्ट कर लिया और मैंने कर दिया ट्रांसफॉर्म में क्लिक। अब जैसे ही हम ट्रांसफॉर्म में क्लिक करेंगे, ये हमारा क्वेरी एडिटर में चले जाएगा। हमारे सामने क्वेरी एडिटर ओपन हो गया है। अब देखिए, सबसे पहले मैं आज आपको दो चीजें सिखाऊंगा इसमें। एक, जो फर्स्ट रो को हम हेडर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, उसके दो ऑप्शंस हैं। सेकंड, Pivot Unpivot. तो सबसे पहले ये देखिए, मेरी जो हेडर होना चाहिए वो ये होना चाहिए, कॉस्ट सेल 2015, 16, 17, ये जो ईयर है ये मेरा हेडर्स में आने चाहिए, बट यहाँ पे ये हेडर्स में नहीं आ रहा। तो आपको कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शंस आएंगे। आपको होम में जाना है। होम में सबसे ऊपर ट्रांसफॉर्म के अंदर आपके पास ऑप्शन है use first row as a header. आप इसे भी क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप एक्सट्रीम राइट में आइए अपने क्वेरी एडिटर में, एक्सट्रीम राइट में यहाँ पे ड्रॉप डाउन दिखेगा आपको। ड्रॉप डाउन में आप क्लिक करेंगे, वहां पे ऑप्शन आएगा second option, use first row as a header. तो मैं यहां से ये कन्वर्ट कर देता हूं। मैंने क्लिक कर दिया use first row as a header में। अब देखिए, जो भी मेरे फर्स्ट रो थे वो सारे हेडर में जाके कन्वर्ट हो गए हैं। इसका मतलब हमने दो ऑप्शन सीख लिए कैसे हम अपने फर्स्ट रो को हेडर में कन्वर्ट करते हैं। तो ये हमारा हो गया। अब मैं आपको बता दूं Pivot Unpivot बेसिकली करता क्या है। ये देखिए, यहां पे मेरे पास टोटल कॉस्ट है, सेल्स है और परचेज है। 2015 की मेरे पास कॉस्ट सेल्स परचेज है, 16, 17, 18। मगर मुझे ये इतने सारे कॉलम्स में नहीं चाहिए। मुझे क्या चाहिए, मुझे टोटल कॉस्ट, ईयर और उनकी सेल्स, खाली मुझे तीन कॉलम में चाहिए। तो कैसे आ सकता है? मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए ये जो टोटल परचेज है उसके बाद जो ईयर है और जो अमाउंट है, ये सिर्फ मुझे तीन कॉलम में चाहिए रादर देन मेरे पास पांच छह कॉलम्स हैं। इसके लिए बेस्ट प्रैक्टिस क्या होती है, आपको जो भी कॉलम में कन्वर्ट करना है, जैसे अभी के लिए ये अलग-अलग कॉलम में है, अलग-अलग रो में डिवाइडेड है, मुझे खाली दो कॉलम में कन्वर्ट करना है, तो आप उतने सारे डेटा को सिलेक्ट कर लीजिए। तो सिलेक्ट करने के लिए मैंने 2015 को सिलेक्ट किया, शिफ्ट की मदद से मैंने 2016 को सिलेक्ट किया, 17 को सिलेक्ट किया, 18 को, 19 को और 20 को। ये सारे मेरे सिलेक्ट हो गए। अब सिंपल आपको ट्रांसफॉर्म में जाना है, ट्रांसफॉर्म में ऑप्शन आता है unpivot column. Unpivot column के अंदर भी दो तीन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं unpivot column क्या करता है। Unpivot column में मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो ये देखिए, इससे क्या किया, मुझे टोटल कॉस्ट, एट्रीब्यूट जो हमारा ईयर था और वैल्यूज एक लाइन में लाके दे दिया। मतलब मेरे उतने सारे रोज, उतने सारे कॉलम्स नहीं है, अब मेरे सिर्फ और सिर्फ तीन कॉलम है। आपने देख लिया unpivot column करता क्या है। अब मैं वापस से इस unpivot column को क्रॉस कर देता हूं। हम दूसरे ऑप्शन में मूव होते हैं। दूसरा ऑप्शन जो कहता है unpivot अदर कॉलम, मतलब आपने जो सिलेक्ट कर रखा है ये उनको unpivot नहीं करेगा, उनके अलावा जो भी है उन सारों को unpivot करेगा। जैसे मैंने ड्रॉप डाउन से सिलेक्ट किया unpivot अदर कॉलम, तो ये देखिए जो कॉलम मैंने सिलेक्ट नहीं किया था वो वैसे का वैसे ही रह गया है, उसके अलावा सारे unpivot हो गए हैं। तो मैं इसे भी क्रॉस करता हूं। जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वो कहता है unpivot ओनली सिलेक्टेड कॉलम, जो आप कॉलम सिलेक्ट करेंगे सिर्फ उसी को unpivot करेगा। मेनली ये जो थर्ड ऑप्शन है और जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है दोनों बिल्कुल सेम काम करते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, unpivot सिलेक्टेड कॉलम्स को सिलेक्ट करने के लिए मैं फिर से इन सारे कॉलम्स को सिलेक्ट कर लेता हूं अपनी शिफ्ट की मदद से। मैं ड्रॉप डाउन में जाता हूं, unpivot ओनली सिलेक्टेड कॉलम्स मैं क्लिक करता हूं, तो ये देखिए इसने बिल्कुल वही काम किया जो हमारे unpivot column ने किया। तो यहां पे आपने देख लिया unpivot column क्या करता है। इसके विपरीत जो हमारे पास आता है वो आता है pivot column. Pivot column basically करता क्या है, तो ये देखिए ये हमने unpivot column किया है। अगर कभी आपके पास ऐसा ही बिल्कुल ये तीन कॉलम में या आपके पास जितने भी कॉलम है उनमें डेटा हो, आपको वो रो वाइज सेग्रीगेट चाहिए, रो वाइज डेटा चाहिए, तो उसके लिए हमारा Pivot column काम आता है। कैसे, ये देखिए ये जो है हम अगर इसे वापस अपने डिफॉल्ट व्यू में ले जाए, बट हम इसे क्रॉस का साइन नहीं दबाना चाहते, हम डिफॉल्ट व्यू में कैसे ले जा सकते हैं? जी बिल्कुल सही कहा आपने, Pivot column के थ्रू। तो Pivot column हम कैसे करेंगे, फिर से हम ट्रांसफॉर्म में आएंगे, यहाँ पे जहां पे एनी कॉलम है उसी में एक ऑप्शन आता है Pivot column. बहुत बार ये लिखा भी नहीं आता, तो आप जो आइकन है आइकन के पास अपना माउस ले जाइए, उसमें भी ये आ जाता है Pivot column किसे कहते हैं। तो आप Pivot column, मैंने कॉलम को सिलेक्ट कर लिया जिनको मैंने Pivot करना है, मैंने कर क्लिक कर दिया तो ये बोलता है आपको किससे Pivot करना है, वैल्यूज से या एट्रीब्यूट से। जो हमारे परचेज है तो मुझे वैल्यूज से Pivot करना है, तो मैंने वैल्यूज को सेलेक्ट कर दिया और ओके। तो ये देखिए ये बिल्कुल उसी फेज में लिया है जहां पे हमने unpivot कॉलम शुरू किया था। देख सकते हैं आप कितना इंटरेस्टिंग है। अगर आपके पास कभी भी डेटा हो, अलग-अलग रोज में बहुत सारे कॉलम्स में एक्सपैंडेड हो, आप उसे Unpivot करके अपने नॉर्मल एक या दो या तीन कॉलम में ला सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हम unpivot एंड Pivot कॉलम का यूज करते हैं power query में। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने कमेंट्स देना बिल्कुल मत भूलना। चलिए दोस्तों आगे लेता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद।